प्रभावनाव पर काबू रखे और सिधार्थ की यादों से खुद को थोड़ा बहुत बाहर निकाले इसके लिए सिधार्शकला के मारीता जी उन्हें लेकर जा रही है ब्रहमकोमार्येज और शनास्गल ने ब्रहमकोमार्येज में एक बहुती बहतरीन मंत्रस सीखा है रवावनाव को लेकर आपके बारे में अच्छी बाते कहता है वहीं अगर कोई आपकी बुराई करता है आपके लिए कड़े शब्दों का प्रयोग करता है तो ये भी उसके खुद के ही तरफ से होता है खुद की भावनाव और विचारों की तरह से ही होता है इसलिए ना तो निंदा आपके लिए होती है और ना ही स्तुती ही आपके लिए होती है इसलिए इन सब चीजों से खुद को परे रखें और जो कर रहे हैं उसी पर ध्यान रखें यह है बड़ी काम की बात इना सिर्फ शनास के लिए अच्छी है बलकि अगर हम हमारे खुद के जीवन में भी लागू करें तो बहुत सारी चीज़े नॉमल हो जाती है इसी तरह से हर एक अपडेट जाननी के लिए हमारे चैनल के साथ बनी रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथी में पने विचार साजा जरूर कीजेगा शनास गिल ने जो बंत्रा सीखा है उसे आप अपनी जिंदगी में किस तरह से लागू करते हैं